किसी भी तरह का खराब से खराब, पुराने से पुराना, लंबे समय से यदि पशु में थनैला रोग है या यदि आपके पशु में एक्यूट स्टेज में यदि थनैला रोग हुआ है तो इसके लिए आपको क्या देना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर आपको डिटेल से बताया जाएगा। बिना इंजेक्शन के द्वारा भी इस तरह के रोग का इलाज आप आसानी से कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि यदि आप इंजेक्शन भी लगवा रहे हैं बट यदि आप इनका प्रयोग यदि साथ में भी नहीं कर रहे हैं तो भी आपको रिजल्ट नहीं मिल पाता है। तो आप कैसे आप उनका थनैला रोग का इलाज, यानी कहने का मतलब है कि किसी भी तरह के थनैला रोग में उपयोग में होने वाले जो दवा बताऊंगा उस दवा का प्रयोग आप जिस विधि से बताऊंगा या जिस तरह की स्थिति यदि पशु में है, किस तरह की स्थिति है, उस तरह की स्थिति में आप उनका प्रयोग अपने पशु में करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा और फील्ड में इस तरह के थनैला रोग के बहुत ही इस तरह के केस अब देखने को मिल रहे हैं। वीडियो लंबी होगी लेकिन स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है, साइंटिफिक तरीके से आपको बताया जाएगा। किसी भी तरह का कोई भी नुकसान पशु में नहीं करेगा। यदि पशु प्रेग्नेंट है तो भी आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपका पशु नॉन है, दूध दे रहा है, तो उसमें भी किसी भी तरह की कोई भी साइड इफेक्ट पशु में देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले बताना चाहता हूं कि यदि आपकी चाहे गाय भैंस हो या भेड़ बकरी हो, सभी में आप उनका प्रयोग करवा सकते हैं। देखो, जब भी यदि पशु में थनैला रोग होता है, थनैला कई प्रकार का होता है, एक्यूट है, सब एक्यूट है, क्रोनिक है या क्लिनिकल है, सब क्लिनिकल है, किसी भी स्टेज में यदि पशु में मेस्टाइटिस यदि हो जाए, शुरुआती स्टेज में हो जाए तो आप प्रयोग कर सकते हैं। यदि लंबा समय निकल गया, आपने कई ट्रीटमेंट करवा लिया, तो भी आप उन पशु में प्रयोग करवा सकते हैं। किस तरह का थनैला रोग, यदि पशु में थन से संबंधित कोई दिक्कत है, थन में सूजन आ गई, अडर में स्वेलिंग हो गई, थन से दूध कम आ रहा है या कई बार दूध की मात्रा है उसमें मवाद रूपा या गाढ़ा दूध आ रहा है, कई बार दूध पस रूपा आ रहा है, कई बार पशुओं के थन के अंदर कुछ इस तरह की गांठ बन जाती है जिससे गांठ की वजह से पशुओं के थन में जैसे यदि आप टच करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा दर्द पशु महसूस करता है। इसी के साथ पशु में थन से दूध की बजाय खून आ रहा है, यानी कोई भी तरह की दिक्कत हो यदि पशु में है तो आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपके पशु में अचानक हुआ है या लंबे समय से, या पशुओं के थन है वो हार्ड हो गए हैं यानी कठोर हो गए हैं, फाइब्रोसिस बन गया है, फाइब्रोटिक स्टेज हो गई है, तो भी आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। तो उस स्थिति में प्रयोग करना क्या चाहिए, देखो सबसे पहले जो मैं आपको पाउडर बता रहा हूँ वह पाउडर आप किसी भी तरह का थनैला रोग हो या शुरुआती स्टेज में थनैला रोग हो या लंबे समय से चल रहा हो, या यदि आपके पशु में थन में दूध में किसी भी तरह की कोई दिक्कत है, दूध का मतलब है कि दूध का रंग परिवर्तन, छींचड़े, मवा या उसके अंदर पस, तो आप इस पाउडर का प्रयोग जो पाउडर है CMac अल्ट्रा, इस पाउडर का प्रयोग किसी भी तरह के थनैला रोग हो जाए तो आप प्रयोग कर सकते हैं, या यदि आप किसी भी तरह की दिक्कत है थन से संबंधित तो भी आप इस पाउडर का ला करके अपने पशुओं में दे सकते हैं। जो इस तरह का एक पाउच आता है, जो ये इस तरह के पाउच में उपलब्ध होता है ये, और ये पचास साठ ग्राम का एक पाउच आता है जो CMac अल्ट्रा। ये साठ ग्राम का जो एक पाउच आता है वह एक पाउच पर डे के हिसाब से पशु को यदि आप कोई भी दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें मिला करके दिया जाता है। देखो इसके अंदर क्या क्या आता है, कितनी मिनरल्स विटामिन्स आती हैं। देखो जो आपको स्क्रीन पर भी दिख रही होगी, इसके अंदर vitamins B one, B two, B three, B six, H, E, D, K, C, A, सब एमिनो एसिड्स और सिलीमेरियन, यानी जितनी भी जो विटामिन्स हैं पशुओं को थनैला से संबंधित चाहिए उतनी सभी तरह की विटामिन्स इस पाउडर के अंदर मिल जाती हैं। तो ये पाउडर किसी भी तरह के थनैला रोग है तो आप इसका प्रयोग बेझिझक आप प्रयोग कर सकते हैं। वह भी आपको लगातार पाँच दिन, ऐसा नहीं एक दिन, लगातार पाँच दिन उस पशु को देना है। थन में सूजन आ गई, दर्द महसूस कर रहा है पशु, थन के हाथ नहीं लगाने दे रहा है, तो उस स्थिति में आप एक स्प्रे का प्रयोग कर सकते हैं। जिस तरह से स्प्रे आता है विरबे का Healant Spray, आयुर्वेदिक स्प्रे है, बहुत अच्छा स्प्रे है। थन से अडर लाल स्वेलिंग अचानक उठाव हो गया तो आप इस स्प्रे का प्रयोग अपने पशुओं में सुबह और शाम दूध निकालने के बाद में प्रयोग करें, बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। ये दो कंडीशन है जो यदि पशु में एक्यूट स्टेज में हो जाती हैं तो आप इन दो से भी आप अपने पशुओं को ठीक कर सकते हैं यदि आप अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हैं। और जब यदि आप डॉक्टरी ट्रीटमेंट भी करवा रहे हैं तो भी आप इनको सपोर्ट थेरेपी के तौर पर यदि आप ट्रीटमेंट कराएंगे तो आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ज़्यादा लंबे समय तक आप अपने पशुओं में जो इंजेक्शन लगाने की ज़रूरत नहीं होगी और रिजल्ट भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। इसी तरह से यदि पशुओं में थन के अंदर गांठ हो गई, फाइब्रोसिस हो गया, थन हार्ड हो गया है या लंबे समय से पुराना यदि पशु में थनैला रोग हो चुका है तो उस स्थिति में आपको एक पाउडर प्रयोग करना है। वह पाउडर है SPE 15। ये क्या है कि किसी भी तरह की फाइब्रोसिस, फाइब्रोटिक स्थिति यदि पशु में हो जाती है या थन के अंदर कुछ इस तरह का मांस या गांठ जमा हो जाती है तो आप इस पाउडर का प्रयोग पशु में करवा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर पोटेशियम आयोडाइड भी होता है, सेरिटोपेप्टाइड्स भी होता है और नाइसिन, सिलेमेरियन, इनरिच्ड एंटीऑक्सीडेंट होता है। तो इस पाउडर का भी प्रयोग पशु में करवा सकते हैं। ये कौन सी स्थिति में करवाना है? जब यदि पशु में फाइब्रोसिस, फाइब्रोटिक, थन के अंदर गांठ बन गई है तो ये पाउच आपको दिन में एक बार देना है एक पाउच आपको ये देना है और एक पाउच आपको CMac Ultra देना है। कौन सी स्थिति में? जब पुराना कंडीशन खराब हो चुकी है तो एक समय ये पाउच और एक समय ये पाउच लगातार पाँच दिन दोनों पाउडरों का प्रयोग साथ में कराना है और साथ में एक ये स्प्रे भी उस पशु में प्रयोग करवाना है। ये तीन चीज़ प्रयोग करवानी है और फर्स्ट स्टेज में है तो आपको सिर्फ एक सीमेक करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लंबे समय से है तो आपको ये प्रयोग करवाना है। अब इनके साथ आपको एक सपोर्ट थेरेपी लिक्विड का प्रयोग जरूर पशु में करवाएं। किसी भी तरह का थनैला रोग हो, थन से संबंधित कोई भी दिक्कत हो तो आप उसके अंदर जिस प्रकार से जो मैं लिक्विड बता रहा हूँ उस लिक्विड का प्रयोग, जिस प्रकार से ये Udrstrong H, देखो इसका जो थन से संबंधित कोई दिक्कत है, थनैला से संबंधित है, तो इस जो ये टॉनिक है जो आपको दिख रहा है Udrstrong H जो कि विरबे का आता है, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इस तरह के केस में आप सपोर्ट थेरेपी पर प्रयोग कराएंगे। इसको आप 10 एम एल सुबह और 10 एम एल शाम को, यानी 10 एम एल दिन में 20 एम एल से आपको ज़्यादा नहीं देना है, लगातार आपको 25 दिन देना है। ये क्या करता है कि पशुओं में थन में जो कोई भी दिक्कत है उसकी इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करता है। थन में कोई भी दिक्कत हो गई है दूध से संबंधित या अदर, उनको कंट्रोल करने का काम करता है। साथ साथ आपके पशु में बार बार थनैला रोग ना हो, थन से संबंधित कोई दिक्कत ना हो, उसको ये कंट्रोल करने का काम करता है। तो ये भी आप साथ में प्रयोग करवा सकते हैं। ये तीन चार जो चीज़ें हैं ये जो आपको मैंने बताई है, एक CMac Ultra, S P पंद्रह पाउडर, Healant Spray और Udrstrong H, किसी भी तरह के थनैला रोग हो जाए तो आप बेझिझक आप उन पशुओं में प्रयोग करवा सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं मिलेगा। अदर यदि आप इसे ठीक नहीं हो रहा है तो आप अपने वेटरनेरियन से जो ट्रीटमेंट करवा रहे हैं वो तो बहुत अच्छी बात है, उनके साथ भी आप इनका प्रयोग करवाएं, सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। यदि आप डॉक्टरी ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, डॉक्टर यदि आपके पास लिख के नहीं जा रहा है तो भी आप ला करके आप अपने पशुओं को दें, ताकि आपके पशु में इम्यूनिटीज बनी रहे और जो पशु में थनैला रोग वह खराब पशु में थन न बिगड़े और आपका पशु जल्दी ठीक हो। क्योंकि कई बार इस तरह की जो बैक्टीरिया हैं जो थन के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाते हैं तो उस स्थिति में एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगाए जाते हैं, तो एंटीबायोटिक इंजेक्शन के साथ भी आप इनका प्रयोग करवा सकते हैं, बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये वीडियो जितना हो सकता आप पशुपालक हैं, वेटरनेरियन हैं, उनके साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी प्रॉपर नॉलेज मिले कि कुछ इस तरह की यदि दिक्कतें हो जाती हैं तो पशु में इस तरह से प्रयोग करके साथ में सपोर्ट थेरेपी के तौर पर पशुओं को जल्दी कंट्रोल किया जा सकता है। Thanks, धन्यवाद।